हार्दिक अभिनंदन मोहादय जैसा की विद्ध है आज का ये दिन भारत के विकास के प्रती एक अटूट द्रसंकर्प का प्रती है और भारत के लिए एक उज्वल समर्ध भविश्य की यात्रा की ओर आरंभ प्रती है इस समर्द्ध यात्रा में हमारे पत्प्रदर्शक भारत के माननिय प्रधान मंत्री मोहदय आदर्णिय श्री नरेंद्र मोदी जी पूरे देश को स्वाव लंबन एवं आकम निर्भरता से विभूशुत कर रहे हैं। आज का ये कारिक्रम इसी का प्रतिबिंद्र है। कारिक्रम के आरंब बिंदु को स्पर्श करते हुए मैं अनरोद करूँगी माननिय रेल, संचार और इलेक्ट्रोनिकी एवं सुचना प्रध्योगी की मंत्री श्री अश्री वैशनव जी से कि आप कृपा करके स्वागत संवोधन प्रस्तुत करें। श्री अश्री अश्री व एवं राज्य सरकारों में माननिय मंत्री मोहदे, टाटा एवं सीजी पावर के अधिकारी, दोनों राज्यों के अधिकारी, ताइवान से जुड़े साथी और कॉलेजिस में जुड़े तीस लाग से अधिक यंग माइंड्स। एक साथ तीन सेमी कंड़क्टर युनिट्स क भूमी पूजन के इस एतिहासिक समारों में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। 1962 से सेमी कंड़क्टर इंडस्ट्री को भारत में स्थापित करने का प्रयास चल रहा था। आज सक्सेस मिली है और ये सक्सेस केवल और केवल प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के क्लियर विजन और डिसाइसिव लीडर्शिप के कारण मिली है। आज का दिन इतियास में दर्ज होगा। सात्यों सेमी कंडक्टर इंड़स्री फांडेशणल इंड़स्री है। हर वो चीज जिसको ऑन या औफ किया जाता है उसमें सेमी कंडक्टर लगता है। चाहे घर में लाइट हो, फैन हो, फ्रिज हो, टीवी हो, इसकूटी हो, बाइक हो, कार हो, ट्रेन हो, एरोप्लेन हो, फैक्टरी में लगने वाली, मशीन हो, कम्प्यूटर हो, मुबाइल पोन हो, हर चीज में सेमीकंडुक्टर लगता है। इसलिए प्रदान मंत्री जी के आत्मो निर्वर भारत के मिशन में सेमी कंडुक्टर इंडस्ट्री का बहुत ही महत्वपून रोल है और सबसे अधिक खुशी की बात ये है कि इन चार सेमी कंडुक्टर प्लांट्स में से एक प्लांट भारत के नौर्थीस्ट आसाम में आज लग रहा है कितनी खुशी का वो दिन होगा जब अमरिका में, योरोप में, जापान में मेड इन आसाम, मेड इन गुजराट और मेड इन इंडिया सेमी कंडुक्टर चिप से बनने वाली कारे दोडेंगी, लैप्टॉप बनेंगे, कंप्यूटर बनेंगे, मुबाई government चलेंगे आज के इन तीनों प्लांट और माइक्रॉन के सेमी कंडुक्टर प्लांट में एक और खासियत है डबल एंजन की सरकार में कैसे काम तेजी से होता है ये चारों के चारों प्लांट इसका होधारण है माइक्रॉन के प्लांट का माने प्रधान मत्री जी ने अपने अमेरिका की स्टेट विजिट के दौरान जूम 2023 में अप्रूवल किया 90 दिन के अंदर अंदर गुजरात सरकार ने जमीन दी सारी की सारी पर्मिशन्स दी और फैक्टरी का काम चालू हुआ वैसे ही मोदी जी अपना खुद का रिकॉर्ड खुद तोड़ते हैं टाटा और सीजी पावर के प्लांट 29 फरवरी 2024 में अप्रूव हुए और पंदरा दिन के अंदर प्रदान मंत्री जी इन तीनों प्लांट्स का बूमी पूजन्त करने ने ते यह एक शुट प्रद्र मोदी जी जैसे डिसाइसिव लीडर एक देश में आते हैं राज्य और किंदर सकार दोनों ने अपनी पूरी ताकत लगा दी आज हमारे साथ यंग और अनरजेटिक टीस लाख से ज़्यादा जो साथी वर्चुली जुड़े हैं आप से मैं कहूंगा साथियों नौजवान साथियों आपके भविश्य का निर्मान करने वाली यह निर्ने ले आने वाले कुछ दिनों में तो याद रखना आपके भविश्य का ध्यान केवल और केवल मोदी जी रख सकते हैं इस बात को आप अपने मन में रखना जब आने वाले कुछ दिनों में आप अपना देश का फैसला लंगे इस एतिहासिक समारों में मानिवर्तदा और देश के सुनहरे भविश्य का नर्माल करेगा अब मैं चेर्मेन CG Power and Industrial Solutions Limited श्री विलायन सुभाया से संबोधन का अनुरोद करती हूं श्री विलायन सुभाया Honorable Prime Minister Narendra Mojiji Honorable Chief Ministers of Gujarat and Assam Honorable Ministers Vaishnavji and Chandrasekharji Colleagues, our partners and guests Namaskaram 75 years ago, my grandfather manufactured India's first bicycle That was what the country needed at that time Times have changed Semi-conductors are the new bicycle These are the very basis of the modern manufacturing economy They are critical to India's Aakmanirvarta Today is not just about laying the foundation stones of Tata's two plants and our plants But the very foundation of India's emergence in the modern economy And an announcement of India's arrival on the global semiconductor state Why did we have to wait until now for this moment? What Bharat is now witnessing is as revolutionary as independence itself We are seeing an awakening and a resurgence that India has never ever seen before This government's ability to foresee what Bharat means to be a world leader is absolutely unprecedented Government and industry are collaborating effectively, leveraging each other Until now, Indians have helped other nations strengthen their leadership position in the world order Brain drain When I graduated from IIT, 140 students out of my class of 290 left for the US This will no longer be the case From now on, we will design for Bharat We will make for Bharat We will build Bharat We are fortunate to have a very strong Japanese partner, Renesas We asked Renesas who will be leading the initiative from their side And they said, Veresh Patel, who is here with us This is the nature of the world today Country or company Indians are in leading roles And that's something we ought to be proud of We are excited to set up this initiative in Gujarat We come from Tamil Nadu In Tamil Nadu, we have 79,000 temples Gujarat has 50,000 It seems that both Tamils and Gujaratis are fond of going to temples And that's basically because we all understand that there is something much bigger than ourselves For me as well, yoga and meditation is important In India, we understand that sadhana and bhakti actually help us become better leaders Help increase our intensity, our energy, our focus But together, in the presence of Adi Yogi We will create an intensely powerful semiconductor ecosystem That is built on the foundation of spirituality I have written a few lines in lighter vein Hum sab hai ek pariwaar Humara dosa, aap ki chaat Desh ka vikaas, semi-conductor ke saath Tez raftar, CG ke haath To rising India, Jai Hind, pranam Indeed, it's a historic day of Silver Line in the sky of growth and development of Bharat And now, it's a historic day of Silver Line in the sky of growth and development of Bharat समय है चेर्मेन टाटा ग्रूप श्री नत्राजन चंद्रसेखरन द्वारा संबोधन का मोहदै आपसे विनिती है कृपा करके अपनी विचार प्रस्तुत करें श्री नत्राजन चंद्रसेखरन Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi Ji Thank you for gracing us with your presence on this historic occasion this event is possible because of your enduring vision to bring the semiconductor industry to the shores of our country Thank you sir I am also privileged to welcome Honorable Chief Minister Shri Bhupendra Bhai Patelji Honorable Minister Shri Ashwini Vaishanal Ji Rajiv Chandrasekhar Ji to this event Dignitaries from Government of India Ministry of Electronics and Information Technology India Semiconductor Mission Governments of both Gujarat and Assam Distinguished guests, ladies and gentlemen and members of the media I am thankful to all of you for your presence here in Dolera and Jai Road Assam for the foundation stone laying ceremony of India's first semiconductor fab and the first ingenious semiconductor assembly and test facility Today is indeed a very very special day for India and the group with the foundation stone being laid simultaneously for our projects in Dolera and Jai Road in the east and another in the west 2,500 kilometers apart These manufacturing hubs will have a very lasting impact on the environment The ecosystem from across the globe will mobilize to have India as their preferred semiconductor destination For our fab we are very excited to partner with Taiwan's Powerchip Semiconductor Manufacturing Corporation The executives from PSMC are joining this meeting today on video They have given us access to a very very broad portfolio of technology Our partner is a leading foundry company with very extensive manufacturing experience in running megafires The semiconductor industry is innovation driven It is another foundational industry like steel was for on steel is for physical infrastructure Semiconductor is the foundational industry for everything digital We look forward to closely partnering with industry academic institutions and every ecosystem player to build semiconductor talent and infrastructure of tomorrow right here in India We will be creating more than 50,000 jobs in this journey and this is just the beginning Today Every major economy is looking for self-sufficiency in semiconductor supply chain There are three fundamental reasons for this First The chip shortages during the pandemic made us all realize the importance of electronics and our dependency on the global supply chain Second With the cyber warfare becoming a common place Self-sufficiency in semiconductors is a must and a matter of national security And finally Domestic semiconductor manufacturing ecosystem is a must-have to galvanize the indigenous product ecosystem of tomorrow In the spirit of the Tata Group and its core value of pioneering we will deploy our deep customer insights and develop innovative solutions with agility boldness and courage From the very beginning we have been fortunate to pioneer several businesses and today our journey of building semiconductor chips has begun Semiconductor chips have a defining role to play in every industry Like Minister Vaishno said Automotive communications advanced computing AI green tech industrials medical devices defense consumer electronics you take every industry semiconductor chips are very foundational in nature For the first time India will have capabilities to solve semiconductor demands of both domestic and global customers with the chips built in our factories in India I would like to thank you for your trust in the Tata Group as we embark upon this historic journey of India's techet chips for Bigshit Bharat Finally in the words of our founder Jamshedji Tata the community is at the heart of everything that we do We will build world class social infrastructure and thriving communities both in Dhalera and in Jagirod in partnership with the government of Gujarat and government of Assam Thank you again for this opportunity and thank you Prime Minister for your leadership and vision and laying the foundation for a developed India Thank you very much Thank you Thank you Thank you पूरा भारतवश देश के विकास एवं आत्म निर्भरता को विभूशित करने वाले माननिय प्रधान मंत्री महादय जी को अपार सने की धरोखर से अलंकरित कर रहा है। आज भारत के माननिय प्रधान मंत्री महादय के शुब कर कमलों द्वारा शिलान्यास होने वाले सेमी कंड़क्टर यूनित्स में असम की 80MP यूनित भी शामिल है। तो आईए जाने असम के माननिय मुख्य मंत्री महादय कितने आनद की अनुभूती कर रहे हैं। मेरा सविनाई निवेदन है माननिय मुख्य मंत्री असम श्री हेमंता विश्व सर्मा जी से की आप इस शुब गड़ी में अपने भाव व्यक्त करें। श्री हेमंता विश्व सर्मा। भारत की परम आदरनिय प्रधान मंत्री, विश्च की सबसे लोकप्रियो नेटा, श्री नरेंद्र मोदी जी, हमारे केबिनेट मंत्री भारत सरकार की सी अश्चिनी वैश्चनब जी, गुजरात की सन्मानिय मिखा मंत्री भुपेंद्र भाई पैटल जी, ताटा संस के सेर्मेन श्री एन संदर सेखरन जी, सी जी पावर के सेर्मेन श्री सुबाया जी, आज हमारे साथ कनेक्ड हुए सारे अटिठी गन, मैं आसाम बासिव का और से आप सबको स्वागत करता हूँ, प्रधान मंत्री जी, दो हम जब असाम में जी एस्ती का रिजोलेशन डेश का सबसे पहले पारिद किया था, मैं आज भी मेरा याद है, आपने हम लोगों को बोला था कि एफ और असाम, आज यही आपका जो बाइक का था, इसको ही आज हमने साकार होते देख रहा हूँ, आसाम को लेके, नौठिस को लेके, भारत बासियों का मन में एक बहुत बड़ा जियोग्राफिकल बेरियर था, लोग जब कोई भी इंडास्ट्रियल रिवोलेशन होते थे देश में, लोग कभी उत्तरपूप को कंसिडर ही नहीं करते थे, कि नौठिस में भी कुछ करना संभब है, लेकिन प्रधान मंती जी, आपका निरंतर उत्तरपूप का भ्रमन, आपका असाम बासियों और उत्तरपूप के लिए आपका अगात प्रेम का कारण, आज भारत का सेमी कंडाक्टर रिवोलेशन का पहला दिन ही आसाम को सामिल होने का सोभाईग मिला है, आसाम बासि और उत्तरपूप आपको हमेशा याद करेगा एक डेश का जो एक नेगलेक्टर रिजिन था, एक नेगलेक्टर रिजिन को आपने टेकनोलोजिकल रिवोलेशन का पहला सरन में लेके आया, ये हमारे लिए बहुत बहुत गोरब का बाद है, मैं पूरा आसाम ब आसाम बासि आपको कभी नहीं भोलेगा, आसाम का इटिहास में और आसाम का आने वाला पिरी हमेशा आपको याद करेगा आपका प्रेम का कारण, आपका महानाता का कारण और हमें भी हम यही आपको आस्टाशन देता हूं कि आसाम जो आपने आसाम का उपर टास रिपोस किया है, confidence रिपोस किया है उसका mild, उसका जो एक टेस्ट है, वो टेस्ट में हम खारा उतरने का पूरा कोशिस करूंगा मैं असिनी वहिसनब जी को बहुत बहुत धर्नबा देता हूं असिनी वहिसनब जी ने हमें मार्ग दर्शन किया कैसे शुरू करना है कहां से क्या लाना है सारे हमें पूरा ये समय उन्होंने मार्ग दर्शन किया मैं असिनी जी को बहुत बहुत धहिनबाद देता हूं ताता संस का साथ आसाम का बहुत बड़ा संबंध है ये आज से ये संबंध नहीं है ये बहुत दिन पहले से ही हमारा ये संबंध है और ताटा ने ही ये हिम्मत किया जोग्राफिकल बेरियार को तोड़ने के लिए मैं संदर सेखरन जी और तामाम ताटा गुरूप को धैनबाद देता हूँ और मैं आपको अस्वासन देता हूँ कि आप एकदम बहुत बढ़ी आसाम में इकोसिस्टेम मिलेगा और आपको कभी आपने जो ये सिद्धान लिया इसका कारण आप कभी रिग्रेट नहीं करेगा आपको खुशी होगा आपको अच्छा लगेगा कि you have chosen a correct destination and choosing northeast you have contributed immensely for the development of this great region and great nation प्रधन मंत्री जी हमारा सामने लाखो लोग मजूद हैं सब आपको दोबारा अभिबादन करते हैं और आसाम का इतिहास हमेशा एक आपको जुग पूरुस का नाते आपको हमेशा याद करेगा मेरा कोई भासा नहीं है मैं खाली आपको धैनबा देता हूँ दिल से असाम बासियों का दिल से भगवन आपको लंबी आयूदे और भारत को विश्वगुरु बनाने का ज़ा सपना है आपका मार्दर्शन में आपका हाथ में ही भारत मा विश्वगुरु बने यही मेरा कामना है यही मेरा यही हम लोग का आसा है और हमेशा आप ऐसे ही उत्तर पूप को असीरबाद देते रहें असाम को असीरबाद देते रहें बहुत बहुत धन्यवाद प्रधान मंत्री जी बहुत बहुत धन्यवाद जय हिन बंदे मातर इस शुब बेला के उच्साह की तरंगें चहू और आभास की जा सकती है और पूरे देश को इस गौरव की अनुभूती देने हेतू एक बात पुन्हा मैं शुल्पा भावना करवध रूप में प्रणाम करना चाहूंगी हमारे देश के माननिय प्रधान मंत्री मोहादे को विकास की इस अविरल बेला में गुजरात के धौलेरा में सेमी कंड़क्टर फैब विद 50,000 WSPM केपासिटी एवं सानन्द में सेमी कंड़क्टर APMP unit for specialized chips का स्चिलान्यास अब से कुछी देर में माननिय प्रधान मंत्री मोहादे द्वारा किया जाएगा तो गुजरात की ये धर्ती इस आरंभवर्ती एक्षण को किस प्रकार संजोए है आएज जानते हैं माननिय मुख्य मंत्री गुजरात श्रीप भूपेंदर भाई पतेल जी के शब्दों में माननिय आपसे अनुरोध है कि कृपा करके उपस्थित गणों को संभोधित करें श्रीप भूपेंदर भाई पतेल बारत के सर्व प्रथम सेमिकंड़क्टर फैप प्रोजेक्ट के भुमी पुजन समारों में हमारे बीच वर्चुल माध्यम से उपस्तित वैस्विक नेता विकास पुरूस आधनिय प्रधान मंत्री स्री नरेंद्रवाई मोदी साहब आसाम के जन प्रिय मुख्य मंत्री स्री हैमंद विश्वाजी हमारे साथ मंच पर भी उपस्तित केंद्रिय मंत्री स्री अस्विनी जी वैस्टनाव डॉक्टर महेंद्र भाई मुझपरा टाटा ग्रूप के चेर्मेन स्री एन चंद्रसेखर्ण जी सीजी पावर के चेर्मेंश्री विल्या सुबयाजी, सीओ स्री डॉक्टर रंदिर धाकूर, उपस्तित सभी महनुभाव, सभी वर्च्यल माध्यम से जुड़े सभी साती मंत्रिगाण, सभी धारा सभ्यश्री और वाला ट्यारे स्टूडन्ट इंडिया टेकेड चीफ पोर व निक्सित भारत के इस कारेक्रम के माध्यम से प्रदान मंत्री जी गुजरात को भारत का सेमी कंड़क्टर हब बनाने वाली परियोद्नाओं की आदार सिला रखने के लिए हमारे साथ उपस्तित हैं, मैं एक बार फिर मानि प्रदान मंत्री जी का इस विसेश उपहर के कि मानि प्रदान मंत्री स्री नरेंद्र भाई के विजनरी लिडर्शिप में बारतिय उद्योग हर दिन नई उचाएं हसिल कर रहा है। प्रदान मंत्री जी कहते हैं कि समस्या और संभावनाव में सिर्फ सोच का ही फर्क है और समस्या को संभावनाव में बदलना ही मोधी जी की गैरेंटी है। प्रदान मंत्री जी के दिसादर्शन में सेमिकंडक्टर मैनिफेक्टरिंग सेक्टर में गुजरात को बारत का कैंद्र बनाने के संकल्प के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। प्रदान मंत्री जी के विक्सित भारत के लिए विक्सित गुजरात का जो विजन दिया है उसे साकार करने के लिए गुजरात प्रतिबद है। गुजरात के पास प्रदान मंत्री जी के इसी विजन को जमीन पर उताने की अपार्क शमता है। केमिकंडक्टर जैसे उबरते सेक्टर को प्रमोट करने के लिए गुजरात देश का पहला राज़ है जिसे डेडिकेटेड सेमिकंडक्टर पॉलिसी बनाई है। हमारी सेमिकंडक्टर पॉलिसी के खास बात यह है कि भारत सरकार धोरा एप्रूड सेमिकंडक्टर प्रोजेक्स को अपने आप ही गुजरात में एप्रूवल मिल जाती है। दॉलेरा में विक्सित हो रहा सेमिकंड सेटी भी भारत में एक मात्र डेस्टिनेशन हैं जहां सेमिकंडक्टर सेक्टर से जुड़ी सभी जरूरत का ख्याल रखा जा रहा है। इस्वकी सेमिकंडक्टर मैनिफेक्ट्रिंग कंपनियां गुजरात की इनी फैसिलिटिस के आकर्सित भी हो रहे हैं। माइकरोन कंपनि के बाद गुजरात में सेमिकंडक्टर से जुड़े दो प्लांट की आदार सिला रखी जा रही है। ये हम सभी के लिए गावरो के एक्षान हैं। सेमिकंडक्टर और इलेक्ट्रोनिक्स सेक्टर में मिलने वाली सभी निवेस साउसरों का लाब लेने के लिए हमने एक नौडेल एजेंसी गुजरा स्टेट इलेक्ट्रोनिक मिशन को ओपरेशनल किया है। आज धौलेरा में टाटा इलेक्ट्रोनिक्स प्राइवेट लिमिटेट और सानन जी एडिसे में सीजी पावर अपने इनिश्ट स्थापित करने जा रहे हैं। आप सभी को यह जानकर खुशी होगी। जानुवरी 2024 में आयोजी त्वाइबरन गुजरात ग्लोबल समिट में स्रियन चंदर सेकर जिन ने गोशना की थी के टाटा ग्रूप धौलेरा में एक विसाल सेमिकंडक्टर फेव उनिट स्थापित करेगा। और ठीक दो महिने के बाद हम सभी इस समारों के साक्सी बन रहे हैं। इतने ही कम समय में इस युनिट की स्थापना का काम सुरू हो जाना ये प्रदान मंत्री जी के नेतरुतों में डबल एंग्जिन सरकार की उकलब्दी का जीता जाकता उदारण है। इन दोनों युनिट की स्थापना से लग्वक पचास हजार से अधिक रोज़ारी के उस्तर खुलेंगे। गुजरात में मैनिभेक्चरिंग हो ले वाले इस सेमिकंडर्ट चिप का उप्योग न केवल भारत में मौझूद इलेट्रिकल वेहिकल इंडर्स्टिस, टेलिकॉम, ऑटोमेटिव, डिस्प्ले और पावर इलेक्ट्रोनिक जैसे सेक्टर में होगा बलकि साथ ही ग्लोबल स विश्वस्तर पर सेमिकंडर्टर्ट चिप का उप्लाई चेन में सामिल भी करेंगे। प्रदान मंत्री जी अक्सर कहते हैं कि मेक इंडिया मेक फॉर्ड वर्ल्ट इनके इस विचार को वास्तरी ग्रूप लेने के दिसा में बारत जल्द ही सेमिकंडर्टर्टर्ट सेक्टर में ग्लोबल प्लेयर बनकर उपरेगा और गुजरात इसमें सबसे बड़ा कॉंट्रि भारत में विनिर्माण पारिस्थिती की तंत्र को शक्ति देने हैं तू अब समय है मानिनिय प्रधान मंत्री मोहदय श्री नरेंद्र मोधी जी के कस्तूरी करूं द्वारा तीनों सेमिकंड़क्टर फैसिलिटीज के शिलान्यास का मैं अनुरोद करती हूँ मानिनिय प्रधान मंत्री जी से कि आप कृपा करके रिमोट के बड़न के माध्यम से तीनों सेमिकंड़क्टर फैसिलिटीज का शिलान्यास कर अनुग्रहित करें घौलेरा गुज्राद की टी ईपी यल फैसिलिटी का शिलान्यास भाल के मानिनिय प्रधान मंत्री जी द्वारा किया जा चुका है और अब गुरहा है मोरे गाउं असाम की टी ईपी यल ओसिलिटी का शिलान्यास आरब्र के इस चंदन पर संपोण राष्ट्र की शुभेच्छा और अब सानद गुज्राद के सीजी पावर ओसेट फैसिलिटी के सिलानास के हम सभी साक्षी बन रहे है इती शुभं अब प्रस्तुत है इन परियोजनाओं पर बनी लगुचल चित्र प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की विजनरी लीडर्शिप में भारत आज जिस स्केल और स्पीड पर काम कर रहा है वो अभूत पूर्व है इसकी शांदार मिसाल है हमारा अपना सेमी कंड़क्टर फैब जिसका सपना देश ने देखा था 1962 में यानी 62 साल पहले बीते छे दशकों में कुछ कोशिशे हुई लेकिन इच्छा शक्ती की कमी के कारण देश का ये सपना कभी साकार नहीं हो सका वक्त ने करवट तब ली जब देश ने जननायक प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को जिम्मेदारी सोंपी विकसित भारत के निर्मान की करोणों देशवासियों की आकांगशाओं के साथ आत्मनिरवर भारत के संकल्प को जोडते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने जब एक धर्रे पर चल रहे देश का गियर बदला तो भारत ये सेमी कंड़क्टर फैब का सपना साकार हो उठा भारत सेमी कंड़क्टर इंड़स्ट्री के लिए एक अच्छा एनरजी कंड़क्टर बनने के लिए हर चेक्टमोक्स को टिक कर रहा है भारत आज अपने टेक फ्यूचर को जिस स्पीड के साथ आकार दे रहा है उसका एक और उदाहरन है माइक्रॉन जून 2023 में जिसकी घोशना होने के 90 दिन के भीतर ही गुजरात के सानंद में प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर दिया गया था और अब इस साल दिसंबर तक पहली चिप का निर्माध होने की संभावना है अपने इन चारों मेगा प्रोजेक्ट के साथ भारत ने चौथी ओद्योगी क्रांती Industry 4.0 में अपनी एहम भागिदारी तो सुनिश्चित कर ही ली है लेकिन साथ ही चिप मेकिन के क्षित्र में ग्रोबल लीडर भी बनने जा रहा है वन अर्फ, वन फैमिली, वन फ्यूचर भारत को सेमी कंड़क्टर मैनिफेक्चिरिंग हब बनाने के पीछे भी हमारी यही भावना है भारत की स्कील, भारत की केपिसिटी, भारत की केपिबिलिटी का पूरी दुनिया को लाब हो यही भारत की इच्छा है आज तीन सेमी कंड़क्टर मैनिफेक्चिरिंग यूनिट्स के ग्राउंड ब्रेकिंग समारों के साथ ही मेक इन इंडिया और आत्म निर्भर भारत को एक नई बुलंदी मिल रही है सरकार इन प्रोजेक्स को 50 प्रतिशत की बड़ी आर्थिक सहयता देगी गुजरात के धोलेरा में हर महीने 50,000 वेफर्स बनाने वाला सेमी कंड़क्टर फैब प्रोजेक्ट 1,26,000 करोर रुबे की लागत से देश में सेमी कंड़क्टर एकोशिस्टम की एक सुध्वर आधार शिला रख रही है अमरित काल में भारत के सेमी कंड़क्टर सेक्टर की विकास यात्रा तेज गती से जारी रहेगी और भारत सेमी कंड़क्टर मैनिफेक्चरिंग का गलोबल हब बन कर उभरेगा वाकई आज के इस अभूत पुर्व शिलान्यास में माननिय प्रधार मंत्री महदे श्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पूरब और पश्चिन छोर को मिला कर आज एक ऐसे भविश्य की नीव रखी है जिस पर विक्सित भारत पलवित होगा और इस उपुवन के उद्यानपाल भारत के माननिय प्रधान मंत्री महदे जी के स्वागत का जैगोश करते हुए मैं आदर्निया श्री नरेंद्र मोदी जी से संबोधन के लिए अनुरोद करती हूँ लेडिस एंचेंटलमेन श्री नरेंद्र मोदी जी नमस्कार केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी स्री अस्विनी वैष्णव जी राजीव चंद्रशेकर जी असम और गुजरात के मुख्यमंत्री टाटा ग्रूप के चैर्मेन श्री अन्चंद्रशेकर न स्वी जी पावर के चैर्मेन बेलायन स्भईयाजी केंद्र राज्य एबम इंड़स्टी से जुड़े अन्य सर्वी बरिश्प देवी और सजनो आज का ये दिन अईतिहासिक है आज हम इतिहास भी रत रहे हैं और उजवल भविश्टी तरफ एक बहुत बड़ा मजबुत कदम भी उठा रहे हैं आज सेमी कंड़क्टर मेनिफेक्टरिंग से जुड़े करीब सबा लाग करोड रुप्य के तीन बड़े प्रजेश का सिलान्या सुभा है गुजरात के धौलेरा और सानन में सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी हो असम के मोरी गाउं में सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी हो ये भारत को सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी अब में मैं सभी देशवासियों को इस महत्वपुण पहल के लिए इस महत्वपुण शुरुवात के लिए एक मजबुत कदम के लिए इस आयोजन को ले करके बहुत बहुत बढ़ाई देता मूँ आज इस कारकम में ताइवान के हमारे साथी भी वर्चियल रुप से शामिल हुए है मैं भी भारत के इन प्रयासों से काफी उत्षाईत हूँ साथियों इस अभुद्पुर्व अउसर पर हमारे साथ देश के साथ से ज़्यादा कॉलेज यूनिवर्सिटी और एजुकेशन इंस्टिटूट भी जुड़े हुए ये अपने आप में एक रिकॉर्ड ही है मैंने मंत्राले से विशेद अग्रह किया था कि आज का एक कारकम देश के नवजवानों के सपनों का कारकम है और इसलिए जादा से जादा संख्या में आज इस कारकम में हमारे युवाओं को जोड़ना चाहिए आज का आयोजन भले ही सेमी कंड़क्टर प्रोजेक की शुरुवात का हो लेकिन बविश्य के भारत के असली स्टेक होल्डर्स अगर कोई है तो ये मेरे सामने बैठे हुए मेरे युवाओं मेरे नवजवान मेरे स्टूडन्स यही मेरी भारत की शक्ती है इसलिए मेरी चाहती कि भारत के चात्र इस अलत्यासिक छण के साक्षी जुरूर बने आज वो देख रहे हैं कि भारत किस तरह प्रगती के लिए आत्मन निर्वरता के लिए ग्लोबल सप्लाई चेन में अपनी मजबूत उपस्तिती के लिए चौद तरफा काम कर रहा है इन प्रयासों से उनका भी आत्मविश्वात बढ़ेगा और आत्मविश्वात से भरा युआ कहीं भी हो वो अपने देश का भाग्य बदल देता है मैं इस कारकम में देश के कोने कोने से शामील प्रत्य चाहत्र का स्वागत करता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ फ्रेंड्स 21 सदी टेक्नलोजी ड्रिवन सेंचुरी है और एलेक्ट्रोनिक चीप के बिना उसकी कलपना भी नहीं की जा सकती Made in India चीप Design in India चीप भारत को आत्मंदिल भारता की तरफ से ले जाने में आधुना ता की तरफ ले जाने में ये बहुत बड़ा सामर्चत पैदा करेगी पहली दूसरी और तीसरी और जोगी क्रांती के सबाय भारत अनेक कारणों से पीछे रह गया था लेकिन अब भारत इंदस्ती फोर पॉइंट ओ चौथी अवद्योगी क्रांती के नित्रुतों के हिरादे से आत्मविस्वास के साथ आगे बढ़ रहा है हम एक पल भी गवाना नहीं चाहते हैं और हम इस दिशा में कितनी तेजी से काम कर रहे हैं आग का ये कारकम इसका भी एक उदाहारण है हमने दो साल पहले सेमी कंड़क्टरन मिशन शुरू करते हुए इनिश्टिव लेने की गोषणा की इसके कुछी महिनों में हमारे पहले एमाउज साइन हो गए और आज सिर्फ कुछ महिनों के भीतर हम तीन प्रोजेस का सिलान्यास कर रहे हैं इंडिया कमेट्स इंडिया डिलिवर्स एंड देमोक्रसी डिलिवर्स साथियों दुनिया के बस कुछ देशी आज सेमी कंड़क्टर्स की मैनिफेक्टरिंग कर रहे हैं और कोरोना ने हमें दिया है कि दुनिया को एक रिलाइबल और रेजिनियन्स सपोर्ट सप्लाइचेन की सक्त जरुरत है भारत इसमें एक बहुत बड़ी भूम का निभाने के लिए तत्पर है भारत पहले एक स्पेस नुक्लियर और डिजिटल पावर है आने वाले समय में हम सेमी कंड़क्टर सेक्टर से जुड़े प्रोडक्ट का कॉमर्शियल प्रोडक्शन करेंगे वो दिन दूर नहीं जब भारत इसमें भी एक ग्लोबल पावर बनेगा भारत अभी जो फैसले ले रहा है जो नीतियां बना रहा है उसका भी हमें स्ट्राटेजिक एडवांटेज मिलेगा हमने इज ओफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा दिया है हमने कानूनों को आसान किया है बीते वर्षों में हमारी सरकार ने चालीस हजार से ज़्यादा कम्प्लाइंसिज खत्म किये हैं भारत में निवेशकों के लिए एफडी आई के नियम भी आसान हुए है डिफेंस, इंशरंस और टलीकॉम जैसे सेक्टरस में एफडी आई पॉलिशी को और लिबरल किया गया है हाल के वर्षों में हमने इलेक्ट्रोनिक्स और हाड़वेर मेनिफेक्टरिंग से उसमें भी अपनी पोजिशन को और मजबुत किया है है लार्ज के स्केल एलेक्ट्रोनिक्स मेनिफेक्टरिंग और आई टी हाड़वेर के लिए PLI schemes हो electronic components के लिए schemes हो या फिर electronics manufacturing clusters हो इन सभी में भारत ने incentives दे कर electronics ecosystem को तरक्की के नए अउसर दिये है आज भारत पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा mobile phone manufacturer है कुछ सब्सक्राइब के नेशनल कौंट की भी शुरुवात की है innovation को बढ़ावा देने के लिए नेशनल रिसर्च फांडेशन की स्थापना भी किये है इंडिया AI मिशन का भी तेजी से विस्तार होने जा रहा है यानि हम सिर्फ टेक्नोलोजी एड़ोप्शन नहीं टेक्नोलोजी एडवांसमेट के रास्ते पर भी बढ़ रहे हैं साथियों सेमी कंड़क्टर इंड़स्ट्री का सबसे जादा लाब अगर किसी को मिलने वाला है तो वो हमारे भारत के युवा है सेमी कंड़क्टर इंड़स्ट्री कॉम्यूनिकेशन से ट्रांस्पोर्टेशन तक कई सेक्टर जुड़े होते हैं ग्लोबल इकनोमी में भी इस इंड़स्ट्री से कई बिलियन डॉलर का रेविन्यू और एंप्लोईमेंट जनरेशन होता है यानि चीप मैनिफेक्टरिंग सिरफ एक इंड़स्ट्री मात्र नहीं है ये विकास का बोदवार खुलती है जो असीम संभावनाओं से भरा हुआ है इस सेक्टर से ना सिर्फ भावनाओं आरब उस्ट्री प्रगती होने वाली है आज दुनिया भर की सेमी कंड़क्टर चीप के पीशे जो डिजाइन है और उस डिजाइन के पीशे का जो दिमाग है वो दिमाग अधिकाउश भारत के युवाग का ही है इसलिए आज जब भारत सेमी कंड़क्टर मेनिफेक्टरिंग के खेतर में आगे बढ़ रहा है तो हम टैलेंट इकोसिस्टिम की इस साइकल को एक प्रकार से कंप्लीट कर रहे हैं आज अभी इस कारकम में हमारे साथ जुड़े हुए युवाग ये जानते हैं कि कैसे आज देश में उनके लिए नई नई संभावना ये बन रही है स्पेस का सेक्टर हो मैपिन का सेक्टर हो भारत ने अपने युवाओं के लिए इन सेक्टर्स को पूरी तरह खोल दिया है हमारी सरकार ने स्टार्ट अप इकोसिस्टिम को जो इंसेंटिव दिये हैं जो को साथ है वो अबुद्पूर्वा है और इसी का कमान है कि इतने कम बर्षों में भारत दुनिया का तीसना सबसे बड़ा स्टार्ट अप इकोसिस्टिम बन गया है अब आज के इस आयोजन के बाद सेमी कंड़क्टर सेक्टर में भी हमारे स्टार्ट अप के लिए नए मोके बनने जा रहे हैं मुझे विश्वाथ है कि ये नई शुरुवात हमारी युवापीडी को एड़वांस टेक्नलोजी जॉप से जुड़े की नई अपर्चुनिटिज देगी साथ योँ आपको याद होगा लाल के लिए से मैंने कहा था यही समय है सही समय है जब हम इस भावना के साथ नीतियां बनाते हैं निर्णे लेते हैं तो नतीजे भी मिलते हैं भारत अब पुरानी सोच और पुरानी एप्रोच ये छोड़ चुका है बहुत आगे निकल गया है भारत अब तेज गती से निर्णे ले रहा है नीतिया बना रहा है हम पहले ही सेमी कंड़क्टर मेनुफेक्टरिंग में कई दसक हो चुके हैं लेकिन अब हमें एक पल भी घवाना नहीं है और अब ऐसा नहीं होगा भारत ने सबसे पहले साट के दसक में सेमी कंड़क्टर मेनुफेक्टरिंग का सपना देखा था इस बारे में सोचा था लेकिन इस सपने के बाद भी इस सोच के बाद भी तब की सरकारे उन अवसरों का लाब नहीं ले पाई इसके सबसे बड़े कारण थे इच्छा शक्ती की कमी अपने संकल्पों को सिद्धी में बदलने के लिए प्रयास की कमी और देश के लिए दुरगामी फैसले लेने की ख्षमता की कमी इस वज़े से बर्षों तक भारत का सेमी कंड़क्टर बनाने का सपना बस सपना ही रह गया उन दसकों में जो लोग सरकार में रहे वो भी सोते थे करे जल्दी क्या है समय आएगा तब हो जाएगा सरकारों को लगता था कि ये तो भविश्की जरुरत है इसका समाग दे अभी क्यों करना वो लोग देश की प्राइविटीज को भी बैलेंस नहीं कर पाए देश के सामर्त को भी समझ नहीं पाए उन लोगों को लगा कि भारत तो गरीब देश है भारत सेमिकंड़क्टर और मेनिपैचरी जैसी हाइटेक चीज़ को कैसे मैनेज कर पाएगा वो लोग भारत की गरीबी की आड़ में आधूनिक जरुवत के ऐसे हर इन्वेस्ट्मेंट को नजर अंदाज करते रहे वो हजारों करोड के गोटाले कर लेते से लेकिन सेमिकंड़क्टर मेनिफैक्टिरिंग पर हजारों करोड के इन्वेस्ट नहीं कर पाएगे ऐसी सोच के साथ किसी देश का विकास नहीं हो सकता इसलिए हमारी सरकार फॉर्वर्ड लुकिंग सोच और फिचरिस्टिक एप्रोच के साथ काम कर रहेगे आज हम सेमिकंड़क्टर मेनिफैक्टिरिंग में उन एम्बिशन्स के साथ बढ़ रहे हैं जो विक्सित देशों के साथ कॉंपिट कर सकते हैं हमारे देश की सारी प्राफिक ताउंका भी ध्यान रखा है एक तरफ हम गड़िवों के पक्के घर पनवा रहे हैं तो दूसरी तरफ भारत रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए भी लाखो करोड रुपिय खर्च कर रहा है एक तरफ हम विश्व का सब से बड़ा सेनिटेशन मुवमेंट चला रहे हैं वहीं दूसरी और तरफ में सेमी कंड़क्टर मैनिफेक्टरिंग पर भी आगे बढ़ रहा है हम एक तरफ देश में तेजी से गरी भी कम कर रहे हैं और दूसरी तरफ भारत में आधुनिक इंफ्रास्रक्टर का भी निर्माण कर रहे हैं देश को आत्मन निर्भर भी बना रहे हैं सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ही अब तक बारा लाग करोड रुपे से ज़ादा की योजनाओं का सिलान्यास और लोकार्टन कर चुका है कल ही हमने फोकर्ण में 21 सदी के भारत के आत्मन निर्भर डिफन सेक्टर की जाकी दिन थी वो दिन पहले ही भारत थे हैं दो दिन पहले ही भारत थे हैं अगनी फायू के रुपे भारत को दुनिया के एक्सलोजी क्लब बे शामिल होते देड़ा दो दिन पहले ही देश की खेती में ड्रोन करांती की शुरुआत हुई नमो ड्रोन दिधी योजना के तैत हजारों ड्रोन महिलाओं को सौंपे गए हैं गगनियान को लेकर भारत के तैयारी और तेज हुई तेजी आई हैं हाल मेरी देशने को अपना पहला मेड इन इंडिया फास ब्रीडर नुकलियर रियक्टर मिला है यह सारे प्रयाश यह सारे प्रोजेक्स भारत को विश्शित होने के लक्ष के और निकट ले जा रहे हैं तेज गती से ले जा रहे हैं और निश्शित तोर पर आज के इन तीन प्रोजेक्ट की भी इसमें बड़ी भूमिका होगी और साथ कि आप जानते हैं आज चामरों तरफ एई की भी उतनी ही चर्चा है भारत की ट्रेंट आज एई की दुनिया में उसका बहुत बड़ा दबदबा है आपने देखा होगा पिछले एक दो सब्ता से मेरे जितने भी भाषन होते हैं कुछ युवान नवजवान मेरे पास आए उन्होंने कहां साब हमां आपकी एक एक बात हर भाषन में गाउं गाउं पहुचाना चाहते हैं उन्होंने AI टूल का उप्योग किया और आज मेरा हर भ आशा में कुछी समय के बाद सुनना सुरू कर दोंगे याने किसी को तमिल सुनना है किसी को पंजाबी सुनना है किसी को पंगाली सुनना है किसी को समया उडिया जो भी सुनना है यह AI का कमाल यह मेरे डेश के नवजवान कर रहे हैं और मैं तो ऐसे नवजवान टीम का भार तो उन्हाने मेरे लिए इतना बढ़िया ए आई के जनरेटेड मेरी स्पिचिज को मेरे भाषणों को हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में इंटर्प्रेटेशन के साथ पहुंचाने का जो प्रयास किया है मेरे लिए बड़ा अनुद का खुजी का विशे बना है और देखते ही देखते हैं सभी यूएन लेंग्वेजिस में भी हमारी बात यही के मात्यम से पहुंचेगी कहने का तत्पर यह है कि भारत के नवजमान के लिए बहुत बड़ा आउसर लेकर आया है साथ एक बार फिर मैं आप सभी को बहुत बहुत शुक्वावनाई देता हूं और मैं हमनता जी कि इस बात से बहुत सहमत हूं कि नौर्थ इस में कभी किसी ने सोचा नहीं था कि इतने बड़े इनिशिटिव लिए जा सकते हैं हमने यह ताई किया है और मैं तो मानता हूं कि साउथ इस एशिया किसे के साथ हमरा जो जुड़ा बड़ रहा है तो मेरा नौर्थ इस्ट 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 जुड़ने का सबसे बड़ा ताकत वर खेत्र बनने वाला है मैं साब साब इसको देख रहा हूं और मैं इसकी शुरुवाद देख रहा हूं तो मैं असाम के लोगों को नौर्थ इसके लोगों को अग सबसे ज़्यादा सुब कामनाई देता हूं सबसे ज़्यादा बढ़ाई देता हूं साथियों आप सब ऐसे ही भारत की प्रगति को एक नई शक्ति देने के लिए जुड़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए मोदी की गारंटी आपके लिए है आपके भविश्य के लिए है आपको साथ देने के लिए है बहुत बहुत धन्यवार धन्यवाद मोहदे वाकई में जैसा कि प्रधान मंतरी मोहदे ने हम सभी से कहा कि कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए साधन सभी जुट जाएंगे संकल्प का धन चाहिए और इस संकल्प को सिद्ध करेगा भारत मानेनिय प्रधान मंतरी जी के नेत्रत्व में और आप सभी लोग जो हमारे साथ जुड़े एक बार आप सभी लोगों का पुना हम सरिदय धन्यवाद करते हैं अलग-अलग एक शेत्रों में अब वहां के लोकल कारिक्रम चलेंगे फिर इलेक्ट्रोंिक की एवं सूचना प्रध्योगी की मंतराले भारत सरकार की ओर से आप सभी का अधिनन्दन करते हैं थांक यू सो मच शिल्पा भावना को इजाज़त दीजिए जैहिंद प्रध्योगी की आप सब्सक्राइब भारत माता की नरे नमुदे नरे नमुदे अजीर हभात अमारमाज़त उपस्तित अहम सरकार और उद्दुग मंतरी बीमल बरादांगुरिया जागिरुट हमस्तिर हन्मानिय विधायक आपुनालुकर हकलुरे मरमर हन्मानिय मंत्री पिजुज हजरिका दांगुरिया हन्मानिय मंत्री केखब महंत दांगुरिया युगेन महान दांगुरिया बिधान खभार उपाधेख नुमल ममिन दांगुरिया आजी आमार माजत, मन्छत उपविस्त अहम सरकारोर मुखः खोशिप पबन बठाको दांगोरिया डाइरेक्टर आमार तारता सान्शर प्राहा बनमली अगरला दांगोरिया रंजन भतासायजी दांगोरिया, डॉक्टर सरन् गुरुमुत्ती दांगोरिया आरो भारत सरकारोर सेमी कंडाक्टर मिशनर सी यो आकास टिपाथी दांगोरिया ताता टेक्नलोजी चेर्मेन डक्टर अजयेंद्र मुखारजी दांगोरिया अखम सरकारोर आरोखी खन्शालोग प्रधानके आदिकोरी मन्सद उपविस्त विखिस्त बेक्ती खकल आयमात्री खकल और जुबग जुबटी बंदुबांदवी खकल अलप अगते आमी खकलुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदिदांगोरियार भाखन खुनिलू आजी दिन्तुद भारत तिनीता सेमी कंडाक्टर इंडास्ट्री बबे आधार्खिला स्तापन करा होई से आमार भावे गोरबर कथा जे इयारे एता सेमी कंडाक्टर इंडास्ट्री एई सेमी कंडाक्टर इंडास्ट्री ताता electronics private limited company आरू ताता संसर डारा जागीरुदत स्तापन करीबर भावे हिद्धान तलुआ होई से स्रद्धार राईज एई जागीरुदत जी इंडास्ट्री स्तापन करीबर भावे विशरा होई से एई इंडास्ट्री आमार ताता संसर डारा एई उद्दुगर बावे हाथाईज हाजार कोटी तका ब्याई करा होब अठात आमार अखमर उद्दुगी करणर बावे हाथाईज हाजार कोटी तका ब्याई करा होब आरु एक हमस्त पक्रियातु आमी पुंधर हाजार पत्तोइखा निजुकती आरु पुंधर हाजार अपत्तोइखा निजुकती आमी लाफ कोरी बलो एक खम हम अखमर उद्दुगी करणर आजी दिन्तु एता माईलर खुटा होई रोईजाबो आमा राज्यत हाथाईज हजार तका कोटी तकार बिनियुद आगते केतिया वहानासिल एया प्रथम बार अर बावे आजी बास्तोबद परीन अतो होईशे स्रधार आईज इ आमा केता आखार खंसार कोरी से पिसपरी ठका उत्तरपुप पिसपरी ठका अखम आजी भारतर उद्दुगी करणर मानसित्रत एक नोतुन दिगंतर खंसार कोरी से अहां जुआ समा आगटे मोई जेतिया उल्लेक करी सिलू जे अखमत ताता याता सेमी कंडाक्टर इंडास्ती आरंभ करीवा मुर मनत आशे जे भारतर एजन पोईखात राजनो इतिक नेताई मुग इतिकीं करी टुइट दिशिले जे मुग उद्दुग स्तापन अधिनाखन मातीब कारण तेया मनत भावील है जे अखमत एकाम के तिया उखम मब नहाई तेटिया मुग तेखेता कोई सिलू जे एया नोतुन अखम आमी जी भावीम आरो आमी अखमबाखीर मंगलर कारणे जी सिंता करीम ताक आमी काज्यत परिनत करी देखुआम एह है नोतुन अखमर बानी आजी मौई तेखेतार नामूल बखुजा नाई आजी तेखेते कुन राजन अईतिक दलर लगटासे तार बिखयो मौई उल्लेक करी बखुजा नाई किनो एता कथा मौई विशा करू मा कामाइखा आरो महापुरु स्रीमांत देबर हंकर देबर एह पवित्र भुमित आमी नरेंडर मुधिदांगरिया अखिरबादेरे एक नतुन बुरंजी रसना करीम एक नतुन इतिहाक रसना करीम आरो अखमत भारतर उद्दुगी करनर मानसित्रत आमी प्रतिस्ता करीम स्रद्धार राईज प्रधानमंती नरेंडर मुधिदांगरियार एकांत आग्डरहत आधी एह उद्दुग जागिरुदत प्रतिस्ता होई से मैं खकलु राईज अको नुरुत करीम प्रधानमंती नरेंडर मुधिर कारने एता दिघलिया हाथ सापरी आपुनालुके मारी अखम्बाखिर होई तेखेत अखमबर्धना जनाबो स्रधार राईज केंडियो मंत्री असिनी बोईश्नवदा गोरिया तेखेते एह मंत्रालोयर नेत्तित दिये जेतिया मैं तेखेत अरुसरत प्रथम एह प्रस्तापलोय गोई शिलू तेखेते मुख निराख करा नाशिल बरंश तेखेते कोई शिल जे अपुनी आगबाहरक भारत्शर करे खहाई करीब आरू इअखमत निस्च खम्भब हब मोई क्रित्यक्ग अखम्भाखी राईजर होई आजी असिनी बोईश्नवदांगरियाको धैनदभादारो अभिननन जनाईशू स्रद्धार राईज आधी आमार माज़त ताता संसर अजध़क्ष एन संदर सेखरन हारीरिक भावे उपस्ति ठाकीब परा नाई तेखेट गुज्रातर प्रामार लगत हन्जुजित होयासे माई एता कहीनीक अभखुजिसु। माई मुख़्मांती दायत लवार पीशत माई मुंबाईलोय गोई शी संदर सेखरन डांगोरियाक अनुरुच करी शीलू। आपने काजीरोंगात एखन तातार होटेल पतार बबे आगबरी आहक। संदस एखर नागोरी आई मुग कोई सिले जे एटिया अखम परिबोटन होई से होटेलोर कारने मूर यादा हिबना लागे मुग कोई भारत और आताइक कोई डागोर उद्दुग तो अखमत पोटिस्ता कोरीम खेई पोटिस्ती आपुनाक मुग आजी दिशू हिडिनाखन मुग विश्चा कराना सिलो मुग भावी सिलो मुड होटेल खन गोल आरो केटियाओ होटेल खन नहोब बनमाली जी हमारे बीच में उपोस्तिद है मैं मुंबाई में ताता संच का पास गिया था एक होटेल मांगने के लिए काजी रंगा में संड़ सेखरन जी ने मुझ को बटाया था कि हिमन जी होटेल का जरूरत नहीं होटेल अपने अप असाम में आएगा मैं आसाम में सेमी कंड़क्टर इंदस्ति को लेके आ रहा हूँ मैं विश्वास भी नहीं किया था लेकिन ताता ने आज हमारे लिए जो कुछ किया आसाम का लोग हमेशा संद से खरण जी ताता संद और ताता फेमिली को हमेशा ग्रेटफुली रिमेंबर करेगा हमेशा आसाम बासी आपका साथ रहेगा मैं आपको ये आसुआसन देता हूँ स्वधार राईज तातार डिघोली या बुरोंजी या ते खेग होई जुआ नाई रटन तातारां और यार पज्ट्वखर प्रसेस्तात अखम अट आजी होतर अखन कैंसार हस्पिटाल प्रतिस्ता होई से आजी तातार लगत आमी जोरितो होई अखम अर आई ती आयारो पोली टेक्निक हमुहत इंडास्ट्री 4.0 रिभोलेशन अर लगत जोरितो करार बाबे तीनी हाजार कोटी तकार प्रकल्प रुपायन और कामत आगबर हिस्चु मै अटाय अनुरत करीम अखम अ राइजे अखम खन इती बासक करी राखक बन्ह पिकेटिंग भर्नाय अखमक अगुआई दिबनुआरे इती बासक सिंताई है आमाय राइज्य खनक अगुआईलोई जब पारे तक मै बिश्चा करी शिलू आरु आधिक हेई बिश्चा मै आकोवेबार मुर्व हेई बिश्चा दुगुन खत्ती खाली होल मै केटियाओ अखमर मुखमन ती दाइत्तलुआर दिना एने कुआ खुनाली दिन देखिम बुली मै केटियाओ आखा करा नाशिलू मै बिश्चा करू भगबान और अपार अखिर बादासिल कामाय खामा महापुरु स्रीमान तो हंकर्देप अखमर तिनी गोटी राइजर अखिर बादासिल जार कारने आजी आमी एता एने ओईटी हाखिक दिन देखिबोलोई ख़ई खम होई शुँू राइजर अटाइकम अखमर भबे आजी दिन तू खेक न होई अखमर बाबे आजी दिन तो आरम्भनी मात्रो ताक मैं अखमर आईजग विश साखेरे खोईटे कबो विशारू च्रधार राईज आजी मुर्बाबे एता अबेगर दिन मुर्बाबे एता प्राप्ति दिन जेटी आई आटे हिंदुस्तान पेपार कर्पोरेशन बन होई गोई सील हकलू अहम बाखी एक कांडी सील किनु विपदर माजटू हंकतर माजटू मुई हम्भा बना देखा पाई सीलू हिदी नाखन मुई अंदुलन करा ना सीलू मुई काकुट दोग दिया नसीलू मुई मात्र प्रतिक्गा करी सीलू जे एई हिंदुस्तान पेपार कर्पोरेशन और जागीरु दक आमी उन्दय अनर एक नतुन दिगन्टलोई लोई जाम जाक मानु है कल्पना करीब परानाई जाक मानु है भावी बपरानाई आजी खेई दिन्तु आही उपस्तिद होल मुई पिजूज हाजोरी का दांगोरियाक धन्नबाद जनाईशू जे टेखेते प्रजी प्रसेस्ताल अले तार बाबे आजी एई दिन्तु खम्बभल मुई जाकिरुट हमस्तिर बिधायक पिजूज हाजोरी का दांगोरियाक बहुत बहुत धन्नबाद जनाईशू स्रद्धर राइज आमार मन्त्री बिमल बरा दांगोरिया आरु गुट्टे अखमसर कारोर टीम जुआ एता बसर धोरी दिने रातिये एई जाकिरुटक एक हपुन पुरिलोई रुपान तर करार बाबे कामत लागिया सिले आजी एई दिन्तुत मुई जाकिरुट बाखिर आई जो गनुरुट करीम अखम सरकारोर बिखया कर्मसारी आरु उद्दुक मंत्री बिमल बरा दांगोरियार काराने आपुनालो केता दिघलिया हाथ सा परी बजाओ कारण आजी आमार बाबे क्रितोईगोतार दिन मै खेखत हामोरीम अखम बाखी क्रितोईगो एखन राइज्यो आजी दिन तुट आमी हकलुए आको एबार दिघलिया हाथ सा परी रे ताता संस आरो एन संडर से खरंडांगोरियाक अखम बाखी राइजर होई धैन नबाद जनाम हकलुके मै हाथ सा परी बजाबर बाबे अनुरुद करीशु हकलुके आजी दिन तुट पदार्मंती नरेंडर मुदी रागरियाक आमी कितच गतारे उपशाइ दिशु आरो ताता संशक आमी कितच गतारे उपशाइदिशु हकलुए मूलग दिघलिया हाथ सा परी हकोल हुए शोड़ाराइस आजीम अंतर भरिया पुनालुके कोख भारत मता के नरेंडर मोडे जय आयखम बहुत बहुत धन्य बाद एताइकम आजी दिन तु खेखना है आजी दिन तु नतुन खुरुजर आरम हनी बहुत बहुत धन्य बाद जय हिन बंदे मातरम। अजीम तु नाव रविव थर नाव रविष्टा वर शीफ मिनिस्टर सर्ट काईधी प्रसीट पुरुजर फौरुजर प्रेविपली अनुरुजर आईसो कर दो करने दोना है प्रधान मुंचे अखिर बादेर अख्मात नो तुन गुरोंजर शुष्टी होल बिली मुखमुंच गुरा के जनाई से अजी भाखन प्रखंगो जनाई से अपिसोते या प्रधान मुंचे आग रहते काम होल बुली ते आर फ्रताव मुंचे आखिए से नाए मुंचे अफतान मुंचे डार्टाव। अद्रसार इयो नुस्तानुरों आनन्तात अई दिखिभिले बौहा गुषे मुख Sवान ठाए जो रूवो ऊजरा हैmm algumas nei मैषी nूरॉ जा चर्ड़ एक ट्रश्ट जा होगाई इस प्राइट अगाने आजी रे ओई टी हाकी को तनर हम और नी मारी सुझत we would like to express our sincere gratitude to all those who have worked tirelessly to make this event a grand success thank you all once again